हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Rinni's Garden में। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। दोस्तों, बसंत का समय शुरू हो गया है दोस्तों, और हम सभी लोग, सभी गार्डनर भाई बहन, हम अपने परमानेंट प्लांट्स को केयर करने में लगे हुए हैं, क्योंकि साल में एक बार हमें इनको खाद पानी देने का जो समय होता है और उनको प्रून वगैरह करने का जो टाइम होता है वो यही टाइम होता है। और इस वक्त अगर हम अपने गर्मियों में जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं या फिर हमारे जो परमानेंट प्लांट्स हैं, जो हमारे ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं, उनकी अगर केयर कर दें तो सारे गर्मियों भर वो हेल्दी बने रहते हैं और फिर हमें बार-बार उनको खाद वगैरह देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसी काम के चलते मैं अपने गार्डन में ये सब चीज़ें कर रही हूँ, जो भी परमानेंट प्लांट्स हैं। तो चलिए आज मैं क्या काम कर रही हूँ आपके साथ शेयर करती हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये खूबसूरत ग्रीनरी, और आप पहचान रहे होंगे कि ये किस चीज़ का पौधा है। तो आइए मैं इसको ठीक से दिखाती हूँ। और ये है Morpankhi का एक खूबसूरत पौधा, और ये मेरे पास कई सालों से है। तो मैं इसकी एनुअल केयर करने जा रही थी, तो सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर लेती हूँ कि किस तरह से आजकल हमें परमानेंट प्लांट्स को जो है खाद पानी देना है और साल भर में एक बार जो हम इनको केयर करते हैं वो कैसे करनी है। तो मेरे पास अभी ये Thuja plant है, इसको Thuja plant भी बोलते हैं दोस्तों। और इसका पॉट देख लीजिए, ये थोड़ा बड़े साइज़ का पॉट है और जब से ये कम से कम पाँच साल से ये पौधा मेरे पास है, इसी पॉट में लगा हुआ है। रीपॉटिंग भी मैं इसकी कर नहीं पाई, लेकिन इसकी ग्रीनरी जो है सारे साल भर बनी रहती है, कभी भी इसके पत्ते ख़राब नहीं होते। तो इसकी, इसका क्या राज़ है, मैं ये आपके साथ शेयर करती हूँ। दोस्तों, जो ये बसंत का टाइम आता है, इस वक्त जो है इस पौधे में ये छोटे-छोटे बीड्स जैसे इसके बीज आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं, तो धीरे-धीरे ये बड़े हो जाते हैं और सूख जाते हैं और इसके बीज बन जाते हैं। अभी ये देखने में तो खूबसूरत लगते हैं, प्लांट में जब लगे होते हैं तो प्लांट खूबसूरत लगता है, लेकिन जैसे जैसे ये बड़े होते हैं ये प्लांट की एनर्जी को सक करने लग जाते हैं और प्लांट पीला पीला जैसा पड़ने लग जाता है। इसकी ग्रीनरी जो है उतनी अच्छी नहीं रहती जितनी कि ये अभी नज़र आ रही है। तो मैं क्या करती हूँ कि जैसे ही ये बीज स्टार्ट होने लग जाते हैं तो ज़्यादातर जो इसके जो ये छोटे-छोटे बीज हैं, मैं इसको छोटे ही समय में, अभी अभी के समय में मैं इनको निकाल देती हूँ। इनको निकालने से ये होता है कि जो पौधे की एनर्जी है वो बीज बनाने में नहीं लगती और पौधे की एनर्जी खुद को बड़ा करने में और ग्रीन पत्तियों का कलर जो है ग्रीन करने में लग जाती है।
तो एक तो ये काम ज़रूरी है कि मैं, मैंने जो भी एक्सपीरियंस किया है इसकी वजह से मेरा एक दूसरा प्लांट है तो उसमें से मैं बीज नहीं निकालती हूँ तो वो इतना ज़्यादा ग्रीन नहीं है जितना कि ये है। तो मुझे लग, मुझे ये चीज़ का रियलाइज़ हुआ कि बहुत ज़्यादा बीज लगे होने से पौधे की एनर्जी जो है वेस्ट हो जाती है। अगर हमें जितने बीज चाहिए या जितने जितने हमें नए पौधे बनाने हैं, बस हम उतने ही बीज इस पर रखें और बाकी हम इस तरह से उनको निकाल दें। तो दोस्तों ये देखिए, अब इसके हम जड़ के पास जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने काफ़ी सारी मिट्टी इसमें से निकाल दी है और अब मैं इसमें जो है, ये जो मैंने खाद रखी हुई है, इस खाद को मैं इसमें डाल दूँगी। इसमें डालने के बाद जो ये इस तरह से, क्योंकि रिपोर्टिंग भी कर सकते हैं इस टाइम पे हम, अगर बहुत पुराना पौधा है तो उसको जो है हम दूसरे गमले में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको ट्रांसफ़र नहीं कर रही हूँ। इस तरह से मैंने इसमें खाद डाल दी है, गोबर खाद, वर्मी कंपोस्ट और सरसों खली, नीम खली, जो भी अवेलेबल हो आपके पास मिक्सचर बना करके आप इस तरह से इसको फिल कर दीजिए और उसके ऊपर फिर बाद में इसके ऊपर मिट्टी को डाल दीजिए। मिट्टी में भी जो आप थोड़ी खाद को मिला सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसको, मैंने इसमें खाद डाल दी है और अब मैं ऐसे करके इसमें वापस से इसको इस तरह से मिट्टी से फिल कर दूँगी। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से केयर करने से जो हमारा ये Thuja का plant है, ये सारे साल भर ग्रीन रहता है, ग्रीनरी प्रोवाइड करता है। एक बात और है दोस्तों, इसको हमें बहुत ज़्यादा धूप में नहीं रखना चाहिए और इसमें नीचे की तरफ से ये जो छोटी-छोटी ग्रोथ हो रही है ना, ये ये जो छोटी-छोटी ग्रोथ्स हो रही हैं नीचे की तरफ से निकल जाती है, तो उनको हमें हटा देना चाहिए। इस तरह से इनको हटा देना चाहिए ताकि जो ये इसकी जो स्टेम है वो सीधी ऊपर चली जाए और ग्रीनरी जो है ऊपर ऊपर लगे। अगर नीचे से ही हम ग्रीनरी को बढ़ने देंगे तो जो plant जो है खूबसूरत नहीं लगता। तो नीचे की तरफ से हमें कोई भी इसमें ब्रांचेस नहीं उगने देनी है। अभी जो छोटी-छोटी ग्रोथ हो रही है उसको हमें हटा लेना है ताकि पौधे की एनर्जी वेस्ट ना हो। बहुत ज़्यादा धूप में इसको नहीं रखना है। अब अच्छा खासा पानी इसको देना है। खूब पानी देने से पत्तियाँ जो हैं ग्रीन हो जाती हैं और ये जो plant है घर के लिए भी शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, आप Thuja का plant अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं और इसकी ग्रीनरी आप देखेंगे तो आपको अपना गार्डन जो है बहुत ही ग्रीन लगेगा। आशा करती हूँ कि आज का टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा। Thank you for watching.